Hello friends, welcome to learn with Reshu. आज मैं आपके लिए एक नया कोर्स लेकर आई हूँ जिसका नाम है introduction to Android development for beginners. इसका मतलब है कि ये बिगनर्स के लिए है, जो लोग अभी सीखना शुरू कर रहे हैं एंड्रॉयड, जिन्होंने अभी तक एंड्रॉयड में ज़्यादा प्रोग्रामिंग नहीं की है, वो अगर इस कोर्स को पढ़ेंगे तो उनको काफ़ी नॉलेज मिलेगी और वो काफ़ी अच्छे से एंड्रॉयड डेवलपमेंट को समझ सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस कोर्स में आपको क्या क्या सीखने को मिलेगा पहले वो जानते हैं। इस कोर्स में बेसिक क्या आपको जानना चाहिए या पहले से प्री रिक्विजिट्स क्या है, तो आपको थोड़ा बहुत XML आना चाहिए, XML के नॉलेज होना चाहिए और आपको जावा के बेसिक्स पता होने चाहिए, ठीक है, क्योंकि हम इस पूरे कोर्स में XML और जावा पे काम करेंगे। मैं आपको शो करूंगी कैसे XML और जावा का यूज करके हम एंड्रॉयड एप्लीकेशंस बनाते हैं, तो इसलिए आपको इनकी थोड़ी बहुत जानकारी होना ज़रूरी है। उसके बाद इस कोर्स में ये किस किस किन के लिए है, वो बिगनर्स, जो बिगनर्स हैं एंड्रॉयड डेवलपमेंट में और जो प्रोग्रामिंग में भी बिगनर्स हैं, उनके लिए ये कोर्स है। फिर इस कोर्स में आप क्या क्या सीखेंगे। इस कोर्स में आप एंड्रॉयड स्टूडियो को कैसे इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद फिर आप जावा और XML में कोडिंग कैसे करते हैं ये सीखेंगे। आप कई तरीके से सीखेंगे कि एमुलेटर्स को कैसे यूज़ किया जाता है, कैसे उनके साथ काम किया जाता है, कैसे हम एक एंड्रॉयड प्रोजेक्ट बनाते हैं, क्या मैसेजेस होते हैं एंड्रॉयड प्रोजेक्ट में, कैसे हम टोस्ट मैसेजेस मतलब अलर्ट मैसेजेस या सिंपली एक मैसेज को कैसे एंड्रॉयड प्रोजेक्ट में शो करते हैं, यूज़ करते हैं। हम कुछ विजर्ड्स के बारे में भी सीखेंगे। हम सीखेंगे कि XML wizards को जावा कोड के साथ कैसे कनेक्ट करते हैं और हम सीखेंगे कि इमेजेस कैसे ऐड करते हैं एंड्रॉयड प्रोजेक्ट में। और उसके बाद मैं आपको एक सिंपल एक डाइस गेम का एक प्रोग्राम बना के बताऊंगी जिसमें आप सीखेंगे कि कैसे हम एक रियल टाइम एप्लीकेशन, एक ऐप को जनरेट करते हैं, बनाते हैं स्टार्ट स्क्रैच से। कुछ कंस्टेंट भी हम ऐड करेंगे विजेट्स में। ये सारी चीज़ें मैं आपको इस कोर्स में सिखाऊंगी। और ये कोर्स वीडियो बेस्ड होगा, मैं वीडियो में आपको सब कुछ एक्सप्लेन करूंगी और ये 3 घंटे का कोर्स है, तो कीप ऑन वॉचिंग। और चलिए शुरू करते हैं, let's start. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको एंड्रॉयड स्टूडियो को किसी सिस्टम या लैपटॉप में इंस्टॉल करने के लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं। तो एंड्रॉयड स्टूडियो को इंस्टॉल करने के लिए अगर आप विंडोज़ में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो आपको माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ का 7, 8, 10 कोई भी वर्जन हो, बट उसमें 32 और 60 बिट में से कोई एक होना चाहिए। Mostly we prefer 64 bit because 64 bit is better. उसके बाद आपकी रैम, मिनिमम रैम 3 GB की होनी चाहिए, बट मैक्सिमम मतलब 8 GB तक रिकमेंडेड की जाती है। और एंड्रॉयड एमुलेटर को रन करने के लिए 1 GB की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। फिर आपकी मिनिमम डिस्क स्पेस 2 GB की होनी चाहिए, लेकिन 4 GB recommended होता है, मतलब 4 GB हो तो अच्छी बात है। और स्क्रीन रेजोल्यूशन आपकी 1280x800 minimum होनी चाहिए। तो ये है विंडोज़ में एंड्रॉयड स्टूडियो को रन करने की रिक्वायरमेंट्स। चलिए आगे बढ़ते हैं।
हेलो दोस्तों, welcome to my channel learn with Reshu. आपका मेरे चैनल लर्न विद reshu में स्वागत है। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि कैसे हम एंड्रॉयड स्टूडियो को विंडोज़ 10 में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एंड्रॉयड स्टूडियो को विंडोज़ 10 में इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले हमें गूगल में google.com में डालना होगा Android Studio, okay, and downloads. इस पे क्लिक करना होगा। इस पे क्लिक करके सबसे पहले जो लिंक आएगी उस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें मिलेगा डाउनलोड एंड्रॉयड स्टूडियो। हम इस पे क्लिक करेंगे। मैंने इस पे पहले से ही क्लिक कर दिया है और मेरे पास जब हम इस पे क्लिक करेंगे तो एक exe file download होगी जो कि मेरे लैपटॉप पर डाउनलोड हो चुकी है। <clears throat> आपको सिर्फ इतना करना है कि उस exe, जब वो exe file आपके लैपटॉप में डाउनलोड हो जाए तो आपको उस पर डबल क्लिक करना है। डबल क्लिक करने के बाद आपको एक ऐसी विंडो ओपन होकर आएगी जिसमें आपको लिखा होगा welcome to Android Studio setup. इस पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। यहाँ पर वो आपको ऑप्शंस पूछेगा कि आपको कितने कंपोनेंट्स इंस्टॉल करना है एंड्रॉयड स्टूडियो, और एक और कंपोनेंट है Android virtual device. Android virtual device एक ऐसा कंपोनेंट है जिसके थ्रू आप अपने विंडोज में ही एक वर्चुअल डिवाइस, एंड्रॉयड फोन का एक वर्चुअल डिवाइस डाउनलोड कर लेंगे, जिससे कि आपको जब आप टेस्टिंग करेंगे अपने सॉफ्टवेयर की या ऐप की तो आपको इजी होगा। आप उस वर्चुअल डिवाइस पे अपने ऐप को देख सकते हैं कि वो फोन पे कैसा दिखेगा। इसलिए ये ऑप्शन चूज करना बहुत ही अच्छी बात है। तो मैंने ये ऑप्शन चूज किया है। नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद ये आपको बताएगा कि आपको किस जगह पर अपना एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल करना है। यहाँ पर ये मेरा प्रोग्राम फाइल्स में इंस्टॉल हो रहा है। मैंने इसको एज it is रहने दिया है। मैं नेक्स्ट करूंगी। नेक्स्ट करने के बाद ये यहाँ पर सभी <clears throat> ये मुझे बता रहा है कि स्टार्ट मेन्यू में मैं किस फोल्डर के नाम से एंड्रॉयड स्टूडियो को सेव करूंगी। तो यहाँ पर मेरा जो डिफॉल्ट लिखा है मैं वही चूज करूंगी। उसके बाद मैं इंस्टॉल पे क्लिक कर दूंगी। ये इंस्टॉल होने में थोड़ा टाइम लेगा।
यहाँ जैसे ही इंस्टॉलेशन कंप्लीट हुआ, मेरे पास यहाँ लिखा आ रहा है कंप्लीटेड। मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगी और उसके बाद ये फिनिश हो गया। अब मेरे पास एक विंडो ओपन होकर आई है जिसमें पूछा है कि कॉन्फ़िग और इंस्टॉलेशन फोल्डर, यानी कि अगर हम पहले से, अगर हमारे पास एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल था हमारे लैपटॉप में तो हम उसकी कॉन्फ़िगरेशन को ऐड करना चाहते हैं या नहीं, या फिर हम कुछ भी सेटिंग्स को इंपोर्ट नहीं करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर do not import settings को चूज करूंगी और मैं क्लिक करूंगी ओके पर। अब उसके बाद ये मुझसे पूछने एक विंडो ओपन होके आ रही है और ये पूछ रहा है कि आप क्या एंड्रॉयड स्टूडियो से रिलेटेड डाटा को क्या कहते हैं उसके जो सेंटर्स है वहां पर शेयर करना चाहते हो। मैंने बोला नहीं, मैं नहीं करना चाहती, तो मैं I will choose don't send. और फिर मेरे पास एंड्रॉयड स्टूडियो का welcome wizard open होकर आ गया। अब मुझे क्या करना है, इसके आगे सेटअप को इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पर मैं क्लिक करूंगी नेक्स्ट बटन पे। नेक्स्ट बटन पे हमें चूज करना है कि किस टाइप का एंड्रॉइड स्टूडियो का सेटअप आपको इंस्टॉल करना है, स्टैंडर्ड या custom. So I will go with standard and I will press next. Then यहाँ पर ये पूछ रहा है कि आपको किस टाइप की थीम यूज करनी है, लाइट वाली जिसमें बैकग्राउंड ब्लैक नहीं है या फिर Dracula. I will choose light जिसमें बैकग्राउंड व्हाइट कलर का है एंड क्लिक नेक्स्ट। Then आपको यहाँ पर इतने सारे ये सारी चीजें आपको एक सेटिंग्स जो है उसका ओवरव्यू यहाँ पर आ रहा है कि आपके लैपटॉप में एक स्टैंडर्ड टाइप का सेटअप इंस्टॉल होने जा रहा है, SDK Android location, JDK यहाँ पर लोकेशन जावा होम से ली जा रही है, टोटल साइज, एंड्रॉइड एमुलेटर का साइज और everything. Okay, you can read on this all this configuration and then press finish. और उसके बाद ये यहाँ पर अब एंड्रॉयड के जो भी कंपोनेंट्स हैं उनको इंस्टॉल करना शुरू कर देगा। Will take some time. इसमें लगभग 10 से 12 मिनट लग सकते हैं आपके पूरे इंस्टॉलेशन को, कंपोनेंट के डाउनलोडिंग को कंप्लीट होने में। तो you need to wait until it finished.
तो कुछ इस तरीके से हम जब ये पूरे कंपोनेंट डाउनलोड हो जाएंगे तो यहाँ पर फिनिश बटन पे कर्सर आ जाएगा। अब मैं इस पे फिनिश करूंगी और ये हमारा एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल हो गया सक्सेसफुली। अब जैसे ही हमें एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल हो जाएगा तो कैसे उसमें प्रोग्राम्स बनाते हैं और कैसे हम अपने ऐप्स को डेवलप करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं अपने आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगी। तो स्टे ट्यून्ड। और अगर आपने पहली बार मेरा वीडियो देखा है तो please subscribe my channel. Thank you very much, bye bye. तो मैंने अपने पिछले वीडियो में how to install Android Studio में आपको बताया है पहले से ही कि आप एंड्रॉयड स्टूडियो को कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास मेरे लैपटॉप में पहले से ही एक एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल्ड है और अगर आपको इंस्टॉल करना है तो आप डायरेक्टली जाके उस वीडियो को क्लिक कीजिए और सीखिए कि कैसे आप एंड्रॉयड स्टूडियो इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो मैं उस वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ दूंगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि एक फाइल लिखा हुआ है। फाइल मेन्यू में जब मैं क्लिक करूंगी तो यहाँ न्यू पे मैं यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करूंगी। देखिए बेसिकली अगर हम देखें तो यहाँ पर कितने सारे ऑप्शंस हैं और इन सभी ऑप्शंस का क्या मतलब है ये मैं एक सेपरेट वीडियो बनाने वाली हूँ जिसमें मैं हर ऑप्शंस के बारे में बताऊंगी। किसी भी एंड्रॉयड स्टूडियो की जो आईडीई होती है उसमें डिफरेंट ऑप्शंस का क्या मतलब है। लेकिन अभी के लिए मैं बताना चाह रही हूँ कि न्यू प्रोजेक्ट करूंगी तो न्यू प्रोजेक्ट में मैं एक नया प्रोजेक्ट बना सकती हूँ, यानी कि मेरा एक नया ऐप का प्रोजेक्ट बन सकता है। अब इसमें मेरे पास काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं। मैं फ़ोन और टैबलेट के लिए बना सकती हूँ, ठीक है, एंड्रॉयड टीवी के लिए बना सकती हूँ और अदर थिंग्स के लिए, ठीक है। लेकिन मुझे अभी सिंपल फ़ोन और टैबलेट के लिए एक ऐप बनाना है। तो उस ऐप में मैं क्या करूँगी, नो एक्टिविटी ऐप या एम्प्टी एक्टिविटी ये चूज कर सकती हूँ। इसमें कई सारे और भी ऑप्शंस हैं, आप स्टार्टिंग से ही कुछ बेसिक फंक्शनैलिटी वाले ऐप को चूज कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पर ये मतलब प्रेफर करूँ, ये सजेशन दूंगी आप एक एम्प्टी या ब्लैंक एक्टिविटी को चूज कीजिए। ठीक है, मैंने यहाँ पर एम्प्टी एक्टिविटी पे क्लिक कर दिया है और अब मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगी। यहाँ पर एक विंडो ओपन होकर आएगी जिसमें आपको अपने एप्लीकेशन का नाम लिखना होगा। तो मैं यहाँ पर इस एप्लीकेशन का नाम कुछ ऐसा दूंगी ताकि मैं इसी में अपने आगे आने वाले वीडियोस को ऐड कर सकूं। तो फॉर एग्जाम्पल मैं इसे नाम देती हूँ Learn With Reshu.
ओके, और विथ में W बड़ा होगा, क्यों? क्योंकि ये कैमल केस नोटेशन के फॉर्म में, कैमल केस फॉर्म में होने चाहिए नेम्स, ठीक है। अब ये हो गया। अब पैकेज का नेम ये ऑटोमेटिकली इसने ऐड कर दिया com.in learn with reshu, ठीक है। और सेव लोकेशन भी मेरा ये चूज हो गया ऑटोमेटिकली। आप चाहें तो पैकेज नेम चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी इसे एज it is रखूंगी, ठीक है। अब यहाँ पर ये बताया गया है कि आप किस लैंग्वेज में यूज करेंगे, तो एंड्रॉयड डेवलपमेंट दो लैंग्वेज के थ्रू हो सकता है, कोटलिन और जावा। तो मैं जावा यूज करूंगी और मिनिमम SDK यहाँ पर 16 है, API 16 jelly bean. और मैं यहाँ पर इस बटन को भी क्लिक करूंगी, use legacy Android support libraries, ताकि ये अपने पुराने Android support library, legacy Android libraries को भी सपोर्ट कर सके, ठीक है। यहाँ ये बता रहा है कि your app will run on approximately 99.8% of devices, क्योंकि ये जेली बीन जो एंड्रॉयड की API है ये most popular, one of the most popular API है, तो ये मोस्ट ऑफनली हर फोन्स में, इसका एंड्रॉयड फोन्स में ये चल सकती है, सपोर्ट कर सकती है, ठीक है। चलो अब मैं यहाँ पर फिनिश करती हूँ और यहाँ पर मेरा एंड्रॉयड ऐप का प्रोजेक्ट बनकर आ गया, ठीक है। ये हो गया मेरा ऐप, ऐप के अंदर हो गया जावा, और जावा के अंदर मेरी जो पैकेज है मेन, उसके अंदर है मेन एक्टिविटी, ये है अपना टेस्ट पैकेज, और ये है अपना टेस्ट पैकेज, ठीक है, और ये है एंड्रॉयड टेस्ट पैकेज। इस तरीके से ये मेरा ऐप का पैकेज ऐप प्रोजेक्ट बनकर आ गया। अब मैं आपको बताती हूँ कि इसमें कौन कौन सी चीज किस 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 काम में यूज होती है, ठीक है। क्योंकि ये बेसिक है तो मैं आपको थोड़ा डिटेल में समझा रही हूँ। अब यहाँ पर ये मेरा प्रोजेक्ट है जिसमें मेरे पास एक तो फोल्डर है मैनिफेस्ट, जिसमें मेरी फाइल रखी हुई है android manifest.xml। एक फोल्डर है जावा, जिसमें मेरे पास 3 पैकेजेस हैं। इन 3 पैकेजेस में मेरे पास एक एक फाइल है, और एक फोल्डर है रेस, जिसके अंदर मेरे पास drawable, layout, mipmap and values, ये सारी फोल्डर्स हैं। तो मैंने सबको ओपन कर दिया। अब मैं एक एक करके आपको बताती हूँ कि इस फोल्डर का मतलब क्या है। मैं जावा से शुरू करती हूँ। जो जावा फोल्डर है इसमें डॉट जावा रिसोर्स फाइल्स होती हैं प्रोजेक्ट की, जो कि जिसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट फाइल होती है जो होती है मेन एक्टिविटी फाइल। जो मेन एक्टिविटी फाइल होती है उसके अंदर सारी एक्टिविटीज क्लासेस उसके थ्रू लर्न होती है, रन होती हैं और जो मेन एक्टिविटी क्लास होती है उसी में मतलब लॉन्च होता है जब हमारा ऐप इसी क्लास से स्टार्ट होता है, एंट्री पॉइंट है ये ऐप का, ठीक है। अब ये एग्जाम्पल इंस्ट्रूमेंट टेस्ट, ये एक टेस्ट क्लास है जो कि कुछ टेस्ट है इसमें, यूज ऐप कॉन्टेक्स्ट। तो ये क्या करता है, इस टेस्ट के अंदर ये ऐप के कॉन्टेक्स्ट को टेस्ट करता है कि ये चल रहा है या नहीं, ठीक है। दूसरा अपना एग्जाम्पल यूनिट टेस्ट, इसके अंदर एक सिंपल सा यूनिट टेस्ट लिखा हुआ है और ये एक सिंपल सा है कि एडिशन is correct और नॉट, मतलब ये यूनिट टेस्ट इससे रिलेटेड नहीं है, लेकिन ये जस्ट फॉर टेस्टिंग पर्पस है, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा रेस और ड्यूरेबल। ये जो होता है ड्यूरेबल डायरेक्टरी जो होती है वो ड्यूरेबल ऑब्जेक्ट्स को जो कि हाई सेंसिटिविटी स्क्रीन्स के लिए बने होते हैं उनके लिए होती है। मतलब जैसे कि ये बैकग्राउंड है, ये हमारा ऐप का बैकग्राउंड होगा और ये फोरग्राउंड होगा। कैसा मतलब ये जो मेन XML, ये XML files जो हैं ये हमारे मतलब कि हाई डेंसिटी स्क्रीन्स के लिए होती हैं। ये उन स्क्रीन मतलब यहाँ पर हम डिजाइन कर सकते हैं इन फाइल्स में। अब जैसे लेआउट है तो layout is a directory for files that define your app's user interface. ये जो लेआउट है ये एक्टिविटी मेन एक्टिविटी है, तो ये बताएगी कि आपका जो फर्स्ट लोड होगा जो ऐप तो वो कैसा दिखेगा, मेन एक्टिविटी कैसा, फ्रंट पेज कैसा दिखेगा वो बताती है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास आती है ये एंड्रॉयड मैनिफेस्ट.xml। ये जो है fundamental characteristic of the app को डिस्क्राइब करते हैं। मतलब इस ऐप में जो भी बेसिक फंक्शनैलिटी या कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी हर एक डिफाइंड कंपोनेंट्स की, उसके बारे में डिस्क्राइब करता है। जैसे कि ये है अपना कि इस हमारे इस ऐप में बेसिक फंक्शनैलिटी यहाँ डिफाइन की गई है, इसका लेबल क्या है, मतलब इसका नेम क्या है प्रोजेक्ट का या इस ऐप का, Learn With Reshu, और ये बैकअप अलाउ करता है नहीं, यस। और इसमें ये जो है इसकी थीम क्या है, तो ये इसकी थीम बताई गई है। इसमें मेन डॉट एक्टिविटी क्लास कहाँ पर है, सारी चीजें इसमें डिफाइन है। इसमें बहुत सारी और चीजें भी डिफाइन की जा सकती हैं। ये एक तरीके से एक बेसिक फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक्स को डिफाइन करने के लिए ये क्लास होती है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, अब हम इस ऐप को एक बार रन करके देखते हैं। सबसे पहले तो हमने इसे बनाया, तो एक एम्प्टी प्रोजेक्ट है, बट हम इसको रन करते हैं। रन करने के लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर हमें ये चूज कर सकते हैं डिवाइसेस, और अगर आपके पास कोई डिवाइसेस ऑलरेडी नहीं है तो आपको क्या करना है कि AVD manager इस पे क्लिक करना है। और यहाँ पर क्रिएट वर्चुअल डिवाइस, मेरे पास तो ये पहले से मैंने बना के रखे हैं, मतलब सेट करके रखे हैं। अगर आपको नहीं है तो आपको क्रिएट वर्चुअल डिवाइस पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको जिस भी प्लेटफॉर्म के लिए आपको डिवाइस बनाना है, वो ये एक वर्चुअल डिवाइस बनाना है, वहाँ उस पर क्लिक कीजिए और यहाँ से उसको, यहाँ पर उसके नेम को मतलब डाउनलोड कर लीजिए। ठीक है, फिर मतलब चूज कर लीजिए, फिर नेक्स्ट कीजिए, उसके बाद यहाँ से उसको डाउनलोड कर लीजिए, उसके सिस्टम इमेजेस को और एवरीथिंग जो भी उससे रिलेटेड हमारे पास इंफॉर्मेशन है, और उसके बाद नेक्स्ट करके और फिर यहाँ पर उसका नेम दीजिए और फिनिश कर दीजिए, आपका नया वर्चुअल डिवाइस बन जाएगा। ये मेरे पास पहले से है तो मैं इसको एज it is यहाँ पर यूज करूंगी और यहाँ से मैंने इसे चूज कर लिया। इस बटन पे रन का बटन है, इस पर क्लिक करूंगी। अब ये थोड़ी देर में ही ये बिल्ड होगा मेरा प्रोजेक्ट और फिर मुझे एक ऐप दिखेगा एक फोन वर्चुअल डिवाइस पे, जो कि कुछ इस तरीके से होगा ये। बट ये मैं पहले काम कर रही थी उसका है, तो ये मेरा किसी वजह से ये इंस्टॉल नहीं हो पाया है, मतलब आ नहीं पाया है। तो इसमें क्या एरर है ये देखते हैं। तो इसमें ये एरर ये है कि installation did not succeed, application could not be installed due to device eliminator not found. ठीक है, तो अब मैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करती हूँ। तो वो एरर इसलिए आई थी क्योंकि जो है ना, मैंने जो अपना AVD manager है वर्चुअल डिवाइस, वो मैंने ये वाला यूज़ किया था पिक्सल टू API 29। जब मैंने इसको इस पे भी चल जाएगा, लेकिन मैंने इसको थोड़ा ओल्ड वन पे यूज़ किया है, ये वाला दूसरे वर्चुअल डिवाइस को चूज़ करके रन किया तो ये चल गया। तो मैं इस पे रन करती हूँ और let's see कैसा दिखता है हमारा वर्चुअल डिवाइस। ऐसा दिखेगा ये। यहाँ पर हमारे ऐप का मतलब आइकॉन भी लगा सकते हैं और यहाँ मैंने अपने ऐप का हेडिंग डाली थी, जो भी मेरे ऐप की हेडिंग थी Learn With Reshu, और यहाँ पर मेरा ये हेलो वर्ल्ड लिखकर आ गया। अब इस हेलो वर्ल्ड की जगह मैं कुछ और भी लिख सकती हूँ, वो कैसे वो मैं आपको बताती हूँ। तो उससे पहले कि मैं आपको ये बताऊँ कि कैसे हम हेलो वर्ल्ड लिख सकते हैं, मैं आपको थोड़ा ये बताती हूँ कि कैसे ये मेन एक्टिविटी ये सारी फाइल्स काम करती हैं। सबसे पहले जो ये एक फाइल है जिसका नाम है मेन एक्टिविटी फाइल, जो कि com.in.learnwithreshu folder के पैकेज के अंदर है। ये क्या करती है, जैसे ही हम अपने ऐप को रन करते हैं तो सबसे पहले प्रोग्राम इस मेन एक्टिविटी क्लास को रन करता है। इस मेन एक्टिविटी क्लास में हमारे पास एक मेथड है जिसका नाम है ऑन क्रिएट मेथड, और ये ऑन क्रिएट मेथड जो है ये ही एंट्री पॉइंट है हमारे ऐप को रन करने का। ये जो है ये main activity class app compact activity class को एक्सटेंड करती है। This is ये जो है ना ये पेरेंट क्लास है। इस पेरेंट क्लास को अगर हम देखेंगे तो इस पेरेंट क्लास में हमारे पास एक ऑन क्रिएट मेथड पहले से ही डिफाइंड है। इस ऑन क्रिएट मेथड को हमने मेन एक्टिविटी क्लास में ओवरराइड किया है और हमारे कोड के हिसाब से हमने इसे कोड लिखा है। तो इसमें जस्ट सिंपल इसने एक मेथड के अंदर ये लिखा है कि इसकी कंटेंट व्यू लेआउट में एक्टिविटी मेन है। इसका मतलब क्या है कि जब हम रिसोर्स r.layout का मतलब है रिसोर्स के लेआउट में जाएंगे तो हमें एक एक्टिविटी main.xml file मिलेगी। तो ये क्या कह रहा है, जैसे ही प्रोग्राम रन हो तो ये activity.main file जो XML file है ये रन हो, और जो इस XML file में अगर हम यहाँ पर इसका व्यू देखें तो ये हमें प्रिंट हो। ठीक है, अब यहाँ पर जैसे कि हमने ये जो है ये हेलो वर्ल्ड को हमने बीच में रख रखा है, ठीक है, और ये जो ये इसका बैकग्राउंड है और ये इसका मतलब इस तरीके से इसमें ये शो होता है, ठीक है, ये व्यूज हैं। तो इस टेक्स्ट व्यू में यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर काफी सारे सेक्शंस हैं जिसमें हम अलग अलग सेक्शन का यूज करके हम अपने लेआउट को डिजाइन कर सकते हैं। तो जब मेन एक्टिविटी लोड होती है तो वो इस फाइल को कॉल करती है और इस फाइल में जो भी लेआउट होता है वो हमें विजिबल होता है ऐप पे। ठीक है, इसमें इन्होंने सिंपल जस्ट एक टेक्स्ट व्यू रखा हुआ है। टेक्स्ट व्यू में इन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है हेलो वर्ल्ड। मैं इस टेक्स्ट व्यू में जो भी मन चाहे वो लिख सकती हूँ।
हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमें क्या लिखना है। हम जब यहाँ पर इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ देखिए, यहाँ ये टेक्स्ट नाम की फील्ड आई, एट्रीब्यूट, डिक्लेयर्ड एट्रीब्यूट, और यहाँ पर लिखा है हेलो वर्ल्ड। मैं यहाँ पर लिख सकती हूँ हेलो यूजर्स, ठीक है, और एक्सक्लेमेशन मार्क। मैंने अगर इसको हेलो यूजर कर दिया तो अब क्या होगा, यहाँ पर ये हेलो यूजर आएगा। अब मैं इसको सेव करके और फिर इस ऐप को रन करूंगी, तो आप देखेंगे कि हेलो वर्ल्ड की जगह पर ये हमें हेलो यूजर प्रिंट करेगा, हेलो यूजर्स। ठीक है, तो इस तरीके से आप किसी भी हेलो वर्ल्ड या एक बेसिक ऐप को बनाना स्टार्ट कर सकते हैं। अब देखो, ये तो हमारा बेसिक ऐप बन गया जिसमें हेलो वर्ल्ड की जगह मैंने हेलो यूजर्स प्रिंट कराया। अब मैं अपने आगे आने वाले वीडियो में ये बताऊंगी कि कैसे हम और इसमें एक्टिविटीज़ ऐड कर सकते हैं, कैसे हम और व्यूज़ ऐड कर सकते हैं, कैसे हम एंड्रॉयड स्टूडियो में एक अच्छा सा ऐप बना सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो please like, share and comment. आपके फीडबैक हमेशा welcome है। आपको अगर कोई अच्छा फीडबैक देना है या बुरा फीडबैक या जो भी फीडबैक देना है, जो भी आपको लग रहा है कि आपको मुझे कहना है इस वीडियो में, तो आप मुझे इस वीडियो की कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं उस कमेंट के बेस पे आपको रिप्लाई दूंगी। और आपका अगर कोई डाउट है जावा से रिलेटेड या किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से रिलेटेड, आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूंगी आपके क्वेश्चंस का आंसर देने के लिए। तो जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, आपको एंड्रॉइड स्टूडियो IDE open दिख रही है। इसमें हमें क्या करना है, जैसे ही हम प्रोजेक्ट बनाते हैं, मैं आपको यहाँ पर एक सिंपल प्रोजेक्ट से बताऊंगी कि जब हम सिंपल एक एम्प्टी प्रोजेक्ट या फिर एक बेसिक प्रोजेक्ट बनाते हैं एंड्रॉइड में, तो उसमें कितनी फाइल्स होती हैं, वो एक दूसरे से कैसे कनेक्टेड होती हैं और क्या और कैसे हम आगे उसमें प्रोग्रामिंग शुरू कर सकते हैं। तो देखिए, जब हमें कोई नया प्रोजेक्ट बनाना होता है तो हम क्लिक करते हैं create new project. Create new project पर क्लिक करके मैं एक बेसिक एक्टिविटी चूज कर रही हूँ। यहाँ पर ये बेसिक एक्टिविटी है, ठीक है। तो ये एक्टिविटी जो है फोन और टैबलेट के लिए मैं चूज कर रही हूँ। मैं यहाँ पर Android TV, automotive, Android things, wear OS, मतलब किसी भी तरीके की मैं एक्टिविटी बना सकती हूँ, एक प्रोजेक्ट बना सकती हूँ, लेकिन मैं अभी फिलहाल फोन और टैबलेट के लिए चूज कर रही हूँ एक बेसिक एक्टिविटी, ताकि मैं आपको एक बेसिक नॉलेज दे सकूँ कि कैसे एक प्रोजेक्ट का आर्किटेक्चर होता है।
मैं नेक्स्ट करूंगी। यहाँ पर मैं अपने एप्लीकेशन को एक नाम दूंगी, ठीक है। तो जैसे मैं लिखती हूँ test learn with Reshu. देखिए यहाँ पर मैंने कैमल केस के फॉर्म में ये नाम दिया है, पहला लेटर कैपिटल और फिर स्मॉल, हर वर्ड का पहला लेटर कैपिटल और फिर स्मॉल, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर एक पैकेज नेम बन गया जो कि सेम इसी नेम का यूज करके बना दिया इन्होंने डायरेक्टली। लेकिन अगर आपको चेंज करना है ये पैकेज नेम तो आप चेंज भी कर सकते हैं, और अगर आपको ऐसे ही रखना है तो आप ऐसे ही रख सकते हैं। तो क्योंकि ये एक टेस्ट प्रोजेक्ट है इसलिए मैं इसे ऐसे ही रखूंगी। यहाँ पर सेव लोकेशन बताई गई है कि आप अपने प्रोजेक्ट को कहाँ सेव कर सकते हैं। अगर आपको कोई और लोकेशन पे अपना प्रोजेक्ट सेव करना है तो आप इस ब्राउज बटन पर क्लिक करके अपने प्रोजेक्ट में जहां भी आपको सेव करना है वहां पर लोकेशन चूज करके वहां पर अपने प्रोजेक्ट को सेव कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ लैंग्वेज चूज की कर सकते हैं, जावा या कोटलिन, दो तरीके से एंड्रॉइड में प्रोग्रामिंग होती है, तो मैं जावा चूज करूंगी। उसके बाद यहाँ मिनिमम एसडीके चूज किया जाता है। मिनिमम एसडीके में यहाँ पर मैंने API 16 choose की है जो कि 99.8% डिवाइसेस इसको यूज करते हैं। अगर मैं यहाँ पर इस बटन को क्लिक करूंगी तो ये लेगेसी एंड्रॉइड सपोर्ट लाइब्रेरीज को भी सपोर्ट करेगा, ठीक है। अब मैं फिनिश पे क्लिक कर दूंगी। तो मेरा आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि एक छोटा सा प्रोग्राम बनकर, प्रोजेक्ट बनकर आ गया है। ये थोड़ा टाइम लेगा, ठीक है। यहाँ पर हम देखेंगे, <clears throat> यहाँ पर ये व्यू है। जब हम देखते हैं कि यहाँ पर एक ऐप नाम का मॉड्यूल बनता है जिसके अंदर कुछ फोल्डर्स हैं और कुछ इन फोल्डर्स के अंदर कुछ फाइल्स हैं। जब हम किसी एंड्रॉयड का प्रोजेक्ट बनाते हैं तो वो बाय डिफॉल्ट एंड्रॉयड व्यू में हमें शो करता है प्रोजेक्ट, ठीक है। लेकिन हम इस व्यू को चेंज करके प्रोजेक्ट व्यू और कई तरीके के व्यूज हैं इसमें हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है। जब मैंने प्रोजेक्ट व्यू में चेंज किया तो देखिए यहाँ पर ऐप एक मॉड्यूल के फॉर्म में आया और यहाँ ग्रेडल की कुछ स्क्रिप्ट्स है, ये बिल्ट इन स्क्रिप्ट्स हैं, बिल्ट इन फाइल हैं जो कि एंड्रॉयड एप्लीकेशन को बिल्ड करने के लिए यूजफुल होती हैं।
इसमें हम फिर से एंड्रॉयड व्यू में जाते हैं और देखते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला फोल्डर है मैनिफेस्ट फोल्डर। इस मैनिफेस्ट फोल्डर में यहाँ पर एक फाइल है जिसे कहते हैं android manifest.xml। Basically Android में सारी फाइल्स जो होती है मोस्ट प्रोबेबली .xml extension की होती हैं, मतलब XML files ही होती हैं। तो ये जो Android manifest.xml file है ये सबसे इम्पॉर्टेंट फाइल होती है किसी भी एप्लीकेशन की, एंड्रॉयड एप्लीकेशन की। इसके अंदर जितनी भी हमने ऐप में एक्टिविटीज यानी कि क्लास फाइल्स यूज की हैं उसकी डेफिनेशन होती है, प्रोजेक्ट जो है हमारा उसका मेन मतलब उसका नाम डिफाइन होता है, हम कौन सी थीम यूज करने वाले हैं प्रोजेक्ट में वो डिफाइन होती है, और मतलब जो भी इम्पोर्टेंट पैकेज, किस पैकेज में हमारी कंट्रोलर फाइल्स हैं या कह सकते हैं कि एक्टिविटी फाइल्स हैं वो डिफाइन होता है। तो एक तरीके से ये पूरा ये फाइल बहुत ही इम्पोर्टेंट फाइल है और इस फाइल से ही प्रोजेक्ट स्टार्ट होता है रन करना। तो देखिए यहाँ पर जैसे ये दिखाया गया है, लिखा है कि android.intent.action.main और इसकी कैटेगरी क्या है, ये लॉन्चर है। इसका मतलब ये है कि जो मेन एक्टिविटी है, इस एक्टिविटी का नाम क्या है, मेन एक्टिविटी, इसका लेवल ये है और लेवल मतलब इसके जो प्रोजेक्ट का नाम है वो ये है, ऐप का नेम ये है, टेस्ट Learn With Reshu, इसकी थीम ये है नो एक्शन बार, मतलब इस एक्टिविटी जब ये एक्टिविटी ओपन होगी तो इसकी थीम कोई भी एक्शन बार नहीं होगा। और इसमें फिल्टर क्या लगा हुआ है कि ये लॉन्चर है, मतलब जब भी प्रोजेक्ट स्टार्ट होगा तो सबसे पहले मेन एक्टिविटी लोड होगी। हम इसी तरीके से लॉन्चर में इस टैग को हम चेंज करके जिस भी एक्टिविटी के फिल्टर में ये फिल्टर लगा देंगे वो एक्टिविटी सबसे पहले लोड होती है। ठीक है, top level should be displayed in the top level launcher. Okay, ये तो हो गई हमारी Android manifest.xml file के बारे में एक्सप्लेनेशन। अब इसमें हम जैसे जैसे प्रोजेक्ट आगे बढ़ता है हम एक्टिविटीज ऐड कर, अब मैं बार बार यह शब्द यूज कर रही हूँ एक्टिविटीज, तो हम उस पर आते हैं कि एक्टिविटीज क्या होती है। देखिए यहाँ पर जो जावा लिखा हुआ है, जावा फोल्डर के अंदर जो हमारा पैकेज बना था com.in.test learn with Reshu, इस पैकेज के अंदर जो भी फाइल्स हैं उनको कहते हैं सोर्स फाइल्स। ठीक है, ये है हमारी सोर्स फाइल्स जिसमें हमारा जावा का कोड लिखा हुआ है। इसमें ये एक एक्टिविटी लिखी हुई है मेन एक्टिविटी। ठीक है, ये मेन एक्टिविटी क्या है,
यही वो एक्टिविटी है या यही वो क्लास है जिसके बारे में android manifest.xml में लिखा हुआ है। सबसे पहले ये main activity class open होगी, ठीक है, या फिर रन करेगी। यही है वो मेन एक्टिविटी क्लास। और एक्टिविटी एक तरीके से मैं जब अभी आपको रन करूंगी प्रोजेक्ट बताऊंगी कि एक्टिविटी क्या होती है। चलो अच्छा, पहले मैं इसको रन करके बताती हूँ। तो मैं इसको यहाँ से रन कर सकती हूँ। ये थोड़ा टाइम लेगा ग्रेडल बिल्ड होने में। और ये हमारा वर्चुअल डिवाइस लोड हो गया। अब इसमें हमारा प्रोजेक्ट जैसे ही बिल्ड हो जाएगा तो इसमें शो करेगा। तो you can see here, यहाँ पर ये अभी काम कर रहा है बैकएंड में, और यहाँ पर इसने बोला है कि कुछ एरर है। ये जो मेरा एंड्रॉयड जो आईडी है इसमें एक बाय डिफॉल्ट एरर है। मैं जब भी इसमें कोई भी प्रोजेक्ट बनाती हूँ, ये जो इन है इसके आजू बाजू ये ऐसे कॉमा ले लेता है, और ये क्यों ले लेता है ये मुझे समझ में नहीं आ रहा। अगर आप में से किसी को इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि ऐसा क्यों हो जाता है, मैं समझ नहीं पा रही हूँ। चलो तो अब मैं इसे रन करती हूँ और अब आप देखेंगे ये हमारा हेलो फर्स्ट फ्रेगमेंट आ गया। मैंने बेसिक एक्टिविटी चूज की थी तो ये बेसिक एक्टिविटी है, ठीक है। इसमें क्या है, इधर से क्लिक करके हम सेकंड फ्रेगमेंट में जा रहे हैं और इधर से क्लिक करके हम फर्स्ट फ्रेगमेंट में आ रहे हैं। यहाँ से क्लिक करके हम replace with your own action, यहाँ से हम मैसेज, मतलब ये सिंपल सी एक एक्टिविटी है, बेसिक एक्टिविटी, ठीक है। तो एक्टिविटी का क्या मतलब हुआ कि जो ये जो है ना, ये यहाँ स्टार्ट किया हमने ऐप, तो जो ये विंडो खुलकर आई हुई है या ऐप में जो कहते हैं अपन, जैसे वेब एप्लीकेशन में पेजेस होता है वैसे ही एंड्रॉयड एप्लीकेशन में एक्टिविटीज होती हैं। तो ये पहली पेज यानी पहला एक्टिविटी है। तो एक्टिविटी यहाँ पर हमारी एक्टिविटीज डिफाइन होती है। उसके बाद हमारे पास एक और पैकेज है जिसका नाम है, यह है टेस्ट पैकेज। इसमें एंड्रॉयड के टेस्ट मतलब हमें टेस्टिंग से रिलेटेड कोड को हम यहाँ लिखते हैं, टेस्ट केसेस वगैरह हम यहाँ लिख सकते हैं, जो कि हमारे फंक्शन, हमारे ऐप को टेस्ट करने के लिए यूजफुल होता है, ठीक है। ऐसे एक ये है। तो उसके बाद है हमारा रेस फोल्डर, जो कि इम्पोर्टेंट है। रेस फोल्डर जो होता है, रिसोर्स फोल्डर, इसके अंदर हमारे पास कई सारे और फोल्डर्स होते हैं, जैसे drawable, layout, menu, navigation, values. इनमें से सबसे इम्पोर्टेंट या कह सकते हैं कि जो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो वैल्यूज हैं। वैल्यूज में देखिए colour XML, daemon XML, string XML और थीम्स। ये जो XML files हैं ये डिफाइन, कलर XML file क्या डिफाइन करती है कि आपकी जो
ऐप बनेगा उसका बेसिक सारी बेसिक कलर क्या होगा, विंडोज का मतलब एक्टिविटीज का कलर क्या होगा, ठीक है। यहाँ पर हम कई सारे कलर्स डिफाइन कर सकते हैं जो कि अलग अलग जगह पर हम, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर ये ब्लू कलर का है, हम इसका कलर कहाँ से लेगा, वो कलर डिफाइन करने के लिए हम यहाँ लिख देंगे। ये ब्लू कलर का जो लिखा हुआ है पर्पल 500, ये कलर है, सॉरी पर्पल कलर है, तो ये पर्पल कलर का हमें यहाँ दिख रहा है, यहाँ पर हमने डिफाइन किया है और ये यहाँ पर रिप्रेजेंट हो रहा है। ये कैसे हो रहा है ये मैं आपको अपने आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगी, लेकिन अभी के लिए मैं क्योंकि अभी सिर्फ आर्किटेक्चर बता रही हूँ तो इसलिए मैं सिंपल आपको थोड़ा बहुत एक्सप्लेन करके बता रही हूँ कि कैसे फाइल्स होती हैं और उनमें क्या इंफॉर्मेशन होती है। आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आपको आर्किटेक्चर के बारे में पूरी नॉलेज हो और बीच में स्किप मत कीजिएगा, मेरा यही आपको सजेशन है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप इसे लाइक, शेयर और कमेंट कर सकते हैं और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं अगर आपको आगे आने वाले वीडियोस को देखना है तो। देखिए उसके बाद क्या है, daemon.xml। इसमें क्या होता है, अपने थोड़ा जो मार्जिन वगैरह या इस तरीके की मतलब कि छोटे मोटे जो कॉन्फ़िगरेशंस होते हैं वो हम यहाँ डिफाइन कर सकते हैं। फिर है एक string.xml। तो हमारे पूरे एंड्रॉयड प्रोजेक्ट में जहां जहां, जैसे फॉर एग्जांपल ये बटन है, बटन में यहाँ पर नेक्स्ट लिखा है, ये एक स्ट्रिंग हम यूज की है हमने इस पूरे इस एक्टिविटी में या इस फ्रेगमेंट में हमने स्ट्रिंग नेक्स्ट यूज की है। हेलो फर्स्ट फ्रेगमेंट ये स्ट्रिंग यूज की है। तो जो भी हम स्ट्रिंग यूज कर रहे हैं फर्स्ट फ्रेगमेंट, ये सारी स्ट्रिंग्स को हम string.xml file में डिफाइन करते हैं। देखिए जैसे कि यहाँ लिखा है फर्स्ट फ्रेगमेंट, फर्स्ट फ्रेगमेंट की स्ट्रिंग वैल्यू क्या है, फर्स्ट मतलब इसका की क्या है, फर्स्ट फ्रेगमेंट लेवल। तो जहां अगर मैं इस पे कंट्रोल शिफ्ट करके या इसको कॉपी करके मैं कंट्रोल शिफ्ट F करूं और सर्च करूं, आपको ये मिलेगा यहाँ, मतलब ये स्ट्रिंग यहाँ पर लिखा है और इसे हमने यूज कहाँ किया है, navgraph.xml file में। तो अगर मैं इस पे क्लिक करूं और यहाँ पर कोड पे क्लिक करूं तो देखिए ये जो string.xml file, ये जो string.xml file में जो स्ट्रिंग हमने डिफाइन की थी वो हमने यहाँ यूज की है। और इस बटन से क्लिक करके हम ये पता लगा सकते हैं कि वो फाइल कहाँ लोकेटेड है। तो ये बहुत ही सिंपल, बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप है कि जैसे अगर आपको कोई एंड्रॉयड एप्लीकेशन में कुछ कीवर्ड ढूंढना है, कुछ ढूंढना है कि वो कहाँ है, तो आप जस्ट कॉपी कीजिए, कंट्रोल शिफ्ट F दबाइए और यहाँ पर आप उसको लिख दीजिए। ये हमें पूरी फाइल्स दिखा देगा कि कौन कौन सी फाइल्स में ये कीवर्ड प्रेजेंट है और उस फाइल पे जब हम क्लिक करेंगे तो वो फाइल ओपन होके आ जाएगी। और फिर हमें ये जानना है कि वो फाइल कहाँ पर लोकेटेड है हमारे प्रोजेक्ट में, तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है, आप सीधे उस फाइल की तरफ नेविगेट हो जाओ।
देखिए आपने देखा कि ये लेबल हमने यहाँ यूज किया। तो इसी तरीके से जितने भी लेबल्स और स्ट्रिंग एलिमेंट हम पूरी एक्टिविटीज में या अपने ऐप में यूज करते हैं उन्हें हम यहाँ डिफाइन करते हैं। उसी तरीके से theme.xml है, इसमें हम ये डिफाइन करते हैं कि हमारी एक्टिविटीज या हमारी ऐप की थीम क्या हो, ठीक है। फिर आ गया हमारा मेन्यू। ड्रॉएबल से शुरू करते हैं। ड्रॉएबल्स में हम सारी वो चीज डिफाइन करते हैं जो कि हमारे आइकॉन्स होते हैं या फिर हमारे मतलब कि जो हमारा बैकग्राउंड इमेज हुआ या इस तरीके की चीजों को हम यहाँ पर डिफाइन करते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है लेआउट। लेआउट इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट फोल्डर है। लेआउट में हम क्या करते हैं, हमारी जो भी हमने एक्टिविटीज बनाई हैं तो दो तरीके से होता है। एक तो होता है कि एक्टिविटी को हम देख सकते हैं, मतलब विजुअल एक्सप्लेनेशन, ये हो गया हमारी एक्टिविटी कुछ इस तरीके से दिखेगी, ठीक है। और उस दिखना तो ठीक है, जैसे कि वेब पेजेस होते हैं तो एक तो वेब पेज होता है HTML, और उसके अंदर जो फिर उसका बैकएंड से कनेक्टिविटी होती है वो जावा से होती है या C# किसी से भी हो सकती है। तो उसी तरीके से यहाँ पर भी एंड्रॉयड में भी यही होता है कि पहला एक पेज की तरह एक एक्टिविटी हो गई जो कि एक्टिविटी main.xml file. इसमें दो तरीके की व्यू है, एक तो कोड व्यू जिसमें हम इसके अंदर की कोड जान सकते हैं और दूसरा है डिजाइन व्यू। अब हम इसे कंपेयर कर सकते हैं वेब एप्लीकेशन के थ्रू। जैसे वेब एप्लीकेशन में कोड में हम HTML code और JSP code लिखा होता है, बैकएंड में मतलब HTML के जो कोड होता है वह होता है HTML और सॉरी वेब पेज का कोड जो होता है वो HTML और JSP में लिखा होता है। उसी तरीके से एंड्रॉयड एप्लीकेशन में कोड XML notations में XML के फॉर्मेट में लिखा होता है और डिजाइन में हमें पेज डिजाइन में हमें बटन्स, लिस्ट व्यू और जो भी चीजें हम लगा रहे हैं अपने पेज में वो दिखती हैं। तो वो हो गया हमारा डिजाइन व्यू। एंड्रॉयड एप्लीकेशन में ये फायदा है कि हम डिजाइन व्यू यहाँ देख सकते हैं साथ में पैरेलल में। और हम इसमें एक फायदा और भी है कि हम यहाँ पर से ये जो पैलेट है यहाँ से हम किसी भी बटन या टेक्स्ट को उठाकर और यहाँ पर ये देखिए, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर ये बटन पे क्लिक किया और यहाँ इमेज बटन, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ लिखूंगी और फॉर एग्जांपल इसको चूज करके डाल दूंगी, ये हमारा हो गया, ये इमेज हमने यहाँ डाल दी, ठीक है। अब क्या करती हूँ, जब मैं कोड पे क्लिक करूंगी तो यहाँ पर एक इमेज बटन क्रिएट हो गया होगा।
ये देखिए, ये इमेज बटन अपने आप क्रिएट हो गया अवेटर नाम का। तो इस तरीके से हम इमेजेस को या जो हमारे टूल्स हैं उनको टूल बार का यूज, पैलेट का यूज करके हम डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट्स को अपने एक्टिविटी में ऐड कर सकते हैं। मैं इसे यहाँ से हटा देती हूँ, ठीक है। तो ये हो गया। अब इस एक्टिविटी को मेन एक्टिविटी से कनेक्ट कैसे किया जाता है, ये जो है कनेक्शन, इन दोनों के बीच में कनेक्शन जो है वो कहाँ डिफाइन होता है, वो होता है एक्टिविटी की ऑन क्रिएट मेथड में या फिर एक्टिविटी में डिफाइन होता है कि ये जो XML file है और मेन एक्टिविटी का कनेक्शन क्या है। यहाँ अगर हम देखें फॉर एग्जाम्पल इस एक्टिविटी में हमारे पास ये मेन्यू है, ठीक है, सेटिंग मेन्यू। अगर हम यहाँ देखें तो हमने इस एक्टिविटी डॉट अगर मेन्यू को देखें, ये मेन्यू अंडरस्कोर मेन, इसको अगर हम यहाँ पर कोड देखें तो इसमें क्या है, एक सेटिंग नाम का आइटम ऐड है, ठीक है। और अगर हम यहाँ देखें तो इसमें मेन्यू में सेटिंग नाम का आइटम ऐड है। तो ये चीज कोड में कैसे कनेक्टेड है मैं ये बताती हूँ। तो ये menu underscore main dot XML file को मेन एक्टिविटी में मेन्यू में कनेक्ट करने के लिए ये यहाँ पर एक मेथड होती है ऑन क्रिएट ऑप्शन मेन्यू। इस मेथड में हमने यहाँ पर r.menu.menu_main.xml file को कॉल किया है और यहाँ से ये कनेक्ट हो गई, इस वजह से यहाँ पर मेन्यू क्रिएट हुआ हुआ है। इस तरीके से हम XML files को कोड में कनेक्ट कर सकते हैं। अब ये डिपेंड करता है कि आप किस लेवल की प्रोग्रामिंग कर रहे हो और क्या प्रोग्रामिंग कर रहे हो, उसके हिसाब से आप उन्हें कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। बट ये बेसिकली कोड से कनेक्ट होता है, ये फाइल और ये फाइल एक दूसरे से कोड के थ्रू कनेक्ट होती है, बैकएंड के थ्रू। तो यहाँ पर मैंने लगभग सारी फाइल्स के बारे में बता दिया है। एक चीज और, ग्रेडल स्क्रिप्ट्स, इनके बारे में और बता देती हूँ। ग्रेडल स्क्रिप्ट्स क्या होती हैं? ग्रेडल स्क्रिप्ट्स वो स्क्रिप्ट्स होती हैं जो कि प्रोग्राम को या ऐप को बिल्ड करने के लिए यूज किया जाता है। एंड्रॉयड आईडी जो है इन फाइल्स को यूज करके अपने ऐप को बिल्ड करता है। इनके थ्रू हम APK files भी बना सकते हैं जो कि हमें जिसका यूज करके हम अपने उस APK file को हम अपने मोबाइल फोन में रन करा सकते हैं। तो इसमें कई सारी फाइल्स होती हैं जैसे कि build.gradle और build wrapper.properties, gradle.properties, setting.gradle and local.properties। ये सारी प्रॉपर्टीज, ये प्रॉपर्टी फाइल्स हैं और इनके बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन मैं अपने आगे आने वाले वीडियो में ज़रूर दूंगी। और मैं आशा करती हूँ कि आपको इस वीडियो से एंड्रॉयड एप्लीकेशन के आर्किटेक्चर के बारे में कुछ नॉलेज हासिल हुई होगी।
हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम एंड्रॉयड प्रोजेक्ट को क्रिएट करते हैं। अभी तक मैंने आपको हेलो वर्ल्ड एंड्रॉयड प्रोजेक्ट बताया था और मैंने आपको ये भी बताया था कि एंड्रॉयड प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर कैसा होता है, लेकिन मैं आपको यहाँ फिर से एक एंड्रॉयड प्रोजेक्ट बना के बताऊंगी जिसको हम आगे कंटिन्यू करेंगे डाइस गेम के ऐप बनाने के लिए। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आपको मैंने पहले भी बताया कि यहाँ पर हम कई तरीके के एंड्रॉयड ऐप्स बना सकते हैं, फ़ोन और टैबलेट के लिए या फिर एंड्रॉयड टीवी के लिए या फिर अदर एंड्रॉयड डिवाइसेस के लिए। तो यहाँ पर मैं सिंपल <clears throat> basic, यहाँ मैं बेसिक एक्टिविटी, एम्प्टी एक्टिविटी, ऐसे कई तरीके की एक्टिविटीज़ को चूज़ कर सकती हूँ। इसमें से मैं एम्प्टी एक्टिविटी को चूज़ करूँगी और नेक्स्ट पे क्लिक करूँगी। जब मैं यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करूँगी तो यहाँ पर मैं अपना एंड्रॉयड एप्लीकेशन का नाम दे सकती हूँ। तो मैं यहाँ पर देती हूँ डाइस गेम, ओके। और यहाँ पर अपने आप पैकेज नेम यहाँ पर उसने चूज कर लिया है com.in.dice game। अगर आपको ये गेम जो है, इस गेम के ऐप को गूगल प्ले पर स्टोर पर डालना है तो फिर आप कोई अच्छा सा पैकेज नेम डिसाइड कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पर सिर्फ टेस्ट के लिए बना रही हूँ तो मैंने कोई नेम डिसाइड, मतलब सिंपल यही एज it is रखा है। उसके बाद यहाँ सेव लोकेशन पे आप चूज कर सकते हैं कि आपका एंड्रॉयड प्रोजेक्ट कहाँ पर सेव हो। आप लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, मैं जावा यूज कर रही हूँ और मिनिमम SDK मैंने चूज किया है एंड्रॉयड 4.1 जेली बीन, जो कि यहाँ आप देख सकते हैं। यहाँ लिखा है your app will run on approximately 99.8% of devices। इसका मतलब है कि अगर हम इस जेली बीन नाम के एंड्रॉयड API को यूज करेंगे तो हमारा एंड्रॉयड ऐप 99.8% तक डिवाइसेस को पे चल सकता है। हम यहाँ पर इस चेकबॉक्स पे भी क्लिक करेंगे जिसमें लिखा है use legacy Android support libraries। इसका मतलब है कि ये जब हम इस ऐप को क्रिएट करेंगे तो ये लेगेसी यानी पुराने एंड्रॉयड सपोर्ट लाइब्रेरी, एंड्रॉयड लाइब्रेरीज को भी सपोर्ट करेगा। हम यहाँ पर फिनिश पे क्लिक करेंगे। ये हमारा एंड्रॉयड आईडी खुलकर तैयार हो गया है और आप देख सकते हैं कि ये लोड हो रहा है। थोड़ी देर में यहाँ पर एंड्रॉयड का एक प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो जाएगा।
ये हमारा प्रोजेक्ट बनके तैयार हो गया है, जिसमें मैंने आपको पहले भी बताया है कि कई फोल्डर्स होते हैं, जिनमें से एक फोल्डर होता है मैनिफेस्ट फोल्डर, दूसरा होता है जावा और तीसरा होता है रिसोर्सेज फोल्डर। मैनिफेस्ट फोल्डर में सबसे इंपॉर्टेंट फाइल एंड्रॉयड एप्लीकेशन की होती है, जिसे कहते हैं एंड्रॉयड मैनिफेस्ट.xml। ये एक XML file होती है। इस फाइल में जो भी आप ऐप बना रहे हैं उसके की वैल्यूज को डिफाइन किया होता है, की पैरामीटर्स को, जैसे कि किस थीम को आप यूज करने वाले हैं इस पूरे ऐप में। और यहाँ पर हम एक्टिविटीज डिफाइन करते हैं। जितनी भी आप इसमें विंडोज, एक तरीके से अगर हम वेब एप्लीकेशन से कंपेयर करें तो वेब पेजेस होते हैं, वैसे एंड्रॉयड एप्लीकेशन में एक्टिविटीज होती हैं। तो जितनी भी एक्टिविटीज हम गेम में यूज करते हैं वो हम यहाँ पर ऐड करते हैं उनकी इंफॉर्मेशन। हम यहाँ पर ये भी हम अपने एप्लीकेशन का यानी कि ऐप का नाम डिफाइन करते हैं यहाँ पर। ऐसी कई सारी चीज़ें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होती है हमारे ऐप को रन करने के लिए, वो हम इस XML file में डिफाइन करते हैं। उसके बाद आता है जावा फोल्डर। जावा फोल्डर के अंदर हमारी एक्टिविटीज और जो जावा रिलेटेड कोड होता है वो लिखा होता है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारे पास एक क्लास है main activity class. Main activity class वो ये पहली क्लास है, मतलब जब हमारा ऐप रन करेगा तो सबसे पहले मेन एक्टिविटी क्लास रन होगी। और ये क्यों रन होगी? ये इसलिए रन होगी क्योंकि यहाँ पर हमने लिखा है मेन एक्टिविटी को लॉन्चर, यहाँ लॉन्चर लिखा है, इसलिए लॉन्च करने के लिए हमें इस एक्टिविटी से स्टार्ट होगा। उसके बाद यहाँ पर एंड्रॉयड टेस्ट पैकेजेस हैं, इंस्ट्रूमेंटेड टेस्ट और यूनिट टेस्ट के अलग अलग पैकेज बन के दिए हुए हैं। फिर हमारे पास है रिसोर्स फोल्डर, जिसके अंदर है हमारे पास drawable, layout, mip map and values. चार प्रकार के फोल्डर्स होते हैं। इन फोल्डर्स में हमें डिफरेंट XML files होती हैं जो कि हमारे प्रोजेक्ट को बनाने में हेल्पफुल होती है। जैसे कि ये color.xml file है, ये colors.xml file में वो सारे कलर्स डिफाइन होते हैं जो कि हमारे ऐप में हमें कलर्स यूज किए जाते हैं, उनको हमें यहाँ डिफाइन करना होता है। String.xml file में हमें वो सारी स्ट्रिंग रिसोर्सेज को डिफाइन करना होता है जो कि हम अपने एंड्रॉयड ऐप में यूज कर रहे हैं। जैसे कि लेबल्स यूज करते हैं, जैसे कि हमारे एंड्रॉयड ऐप का नाम है तो वो ऐप नेम हमारा स्ट्रिंग है, उसका नाम है डाइस गेम। ये जहां भी हम शो करेंगे वहां पर इस स्ट्रिंग को यहाँ डिफाइन करके ही शो कर सकते हैं। उसी तरीके से थीम फोल्डर है, यहाँ theme.xml में हमने डिफाइन किया है कि यहाँ डार्क एक्शन बार ये वाली थीम हम यूज करेंगे। इसी तरीके से ये सारी, जैसे कि ये एक्टिविटी मेन XML file है, तो ये main XML activity main XML file जो है ये हमारे प्रोग्राम का लेआउट, हमारे ऐप का लेआउट डिफाइन करेगी। ये है हमारे ऐप का लेआउट।
और इस एक्टिविटी फाइल को जावा कोड से कनेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, मेन एक्टिविटी फाइल में यहाँ पर r.layout.activity main, ये जो हमारा सेंटेंस लिखा है, सिंटैक्स लिखा है, यहाँ इस लाइन के थ्रू हम हमारी मेन एक्टिविटी को इस एक्टिविटी XML से कनेक्ट करते हैं, ताकि हमारे जब हमारा प्रोग्राम रन होता है या फिर वर्चुअल डिवाइस में शो होता है तो हमें ये एक्टिविटी फाइल जो कि हमारी लेआउट है वो दिखता है। तो चलिए इस प्रोग्राम को रन करके देखते हैं और देखते हैं कि हमारा एम्प्टी प्रोजेक्ट बना है या नहीं। तो उसके लिए हमें वर्चुअल डिवाइस सेटअप करना होगा। मेरे पास पहले से एक वर्चुअल डिवाइस सेटअप है, तो मैं इसका यूज करूंगी। मैंने मेरे पिछले वीडियो में आपको बताया है कि वर्चुअल डिवाइस कैसे सेटअप करते हैं, आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा। यहाँ पर मेरा डिवाइस सेटअप है, मैं जस्ट इस पर क्लिक करूंगी और ये मेरा एमुलेटर वर्चुअल डिवाइस खुलकर आ गया। अब इसमें ये थोड़ी देर में, ये मेरा पहले का प्रोग्राम बना हुआ है इसलिए ये शो कर रहा है। ये देखिए, ये मेरा डाइस गेम का एक्टिविटी शो हो रही है जिसमें मुझे हेलो वर्ल्ड ये लेबल लिखकर दिख रहा है। इस तरीके से हमारा ये प्रोजेक्ट रन हुआ है। इसमें इसने एक्टिविटी मेन को रन किया है। अब मैं आपको इसमें थोड़ा सा चेंजेस करके दिखाऊंगी। यहाँ हेलो वर्ल्ड की जगह मैं आपको दिखाऊंगी कि डाइस गेम कैसे लिखेंगे। तो मैं कहाँ जाऊंगी, एक्टिविटी मेन पे, और यहाँ जो ये फाइल है, ये जो लेबल लिखा हुआ है हेलो वर्ल्ड, यहाँ ये जो इसका टेक्स्ट है, यहाँ पर मैं अगर इसका टेक्स्ट का वैल्यू हेलो वर्ल्ड चेंज करके डाइस गेम लिखती हूँ और सेव करती हूँ और फिर इसको रन करती हूँ। अब आपको दिखेगा डाइस गेम। ये देखिए, यहाँ पर आपको डाइस गेम दिख रहा होगा। इसको मैं थोड़ा जूम कर सकती हूँ तो नहीं हो रहा है। चलिए अब आगे चलते हैं। तो इस वीडियो में मैं बताऊंगी आपको कि कैसे अगर हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन मतलब एक प्रोजेक्ट ओपन है हमारे एंड्रॉयड स्टूडियो में, तो उसे कैसे क्लोज करते हैं और कैसे ओपन करते हैं। यहाँ पर ये जो आप फाइल मेन्यू देख रहे हैं, यहाँ पर जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन आता है क्लोज प्रोजेक्ट। जब हम इसको क्लोज करेंगे हमारा प्रोजेक्ट क्लोज हो जाएगा, और जब हमें इसे ओपन कर अपने प्रोजेक्ट को फिर से ओपन करना होगा तो यहाँ पर लिस्ट में हमारे को हमारा प्रोजेक्ट दिखेगा। जैसे कि हमारा ये डाइस गेम प्रोजेक्ट दिख रहा है, हमें जस्ट इस पर क्लिक करना है और ये हमारा ओपन हो जाएगा। इस तरीके से एंड्रॉयड एप्लीकेशन में अपने प्रोजेक्ट को क्लोज और ओपन करते हैं। Thank you.
हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कंपोनेंट ट्री क्या होती है। <clears throat> तो जब आप किसी एंड्रॉयड एप्लीकेशन को बनाते हैं और उसमें कोई भी किसी एक्टिविटी में कुछ विजेट्स को ऐड करते हैं, जैसे कि अगर आप अपना एप्लीकेशन का नाम ऐड कर रहे हैं या फिर कोई बटन ऐड कर रहे हैं या फिर कोई भी लिस्ट व्यू या कोई भी एलिमेंट ऐड करते हैं या विजेट ऐड करते हैं, तो वो एक जगह इकट्ठे होकर दिखता है कि ये चीज़ें, ये विजेट्स हमारे कंपोनेंट्स, ये कंपोनेंट्स हमारे एक्टिविटी में एडेड हैं। तो वो होता है कंपोनेंट ट्री। मतलब यहाँ जैसे कि हमारी इस मेन एक्टिविटी में अगर हम मेन एक्टिविटी लेआउट को देखें तो इस लेआउट में हमारे पास सिर्फ एक ही कंपोनेंट या विजेट ऐड है जो कि है ये टेक्स्ट। तो इसीलिए टेक्स्ट व्यू, तो ये टेक्स्ट व्यू ऐड है, विजेट ऐड है, तो ये कंपोनेंट ट्री का जो कंस्ट्रेंट लेआउट है इसके अंदर ये विजेट दिख रहा है टेक्स्ट व्यू। अगर फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर एक और विजेट ऐड कर देती, वो इस कंपोनेंट ट्री में ऐड हो जाता। तो कंपोनेंट ट्री एक ऐसा प्लेस है जहां पर हम ये देख सकते हैं कि हमारे पर्टिकुलर एक्टिविटी में कितने विजेट्स एडेड हैं। तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि कंपोनेंट ट्री क्या होता है। चलिए अगले टॉपिक पर चलते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पर स्क्रीन में देख रहे होंगे एक एंड्रॉयड प्रोजेक्ट खुला हुआ है। मैं यहाँ पर आपको बताऊंगी कि ग्रेडल स्क्रिप्ट्स क्या होती है और क्यों हम एंड्रॉयड एप्लीकेशन में ग्रेडल स्क्रिप्ट्स का यूज करते हैं, क्या रीजन है कि हम इनका यूज करते हैं। तो देखिए, ग्रेडल स्क्रिप्ट्स या ग्रेडल एक बिल्ड सिस्टम है। मतलब कि जब भी हम कोई एंड्रॉयड एप्लीकेशन बनाते हैं तो उसे बिल्ड करने के लिए, उसको बनाने के लिए हमें ग्रेडल स्क्रिप्ट्स की जरूरत होती है। अब ग्रेडल स्क्रिप्ट्स जो होती है वो जैसे यहाँ पर आप फाइल्स देख रहे हैं, जहाँ पर भी डॉट ग्रेडल एक्सटेंशन लगा है वो ग्रेडल स्क्रिप्ट्स होती है। इसके अलावा भी कई और फाइल्स भी यहाँ पर दिखाई गई हैं, लेकिन उनमें से जो सबसे इम्पोर्टेंट फाइल है वो build.gradle file है। build.gradle file दो लेवल पे होती है, एक प्रोजेक्ट लेवल पे और एक मॉड्यूल लेवल पे। किसी भी ऐप के कई सारे मॉड्यूल्स हो सकते हैं। तो मॉड्यूल्स को कभी-कभी हमें क्या ऐसा भी होता है कि कभी-कभी हमें मॉड्यूल्स को कुछ फ्री वर्जन रखना होता है, कुछ पेड वर्जन रखना होता है। इस टाइप से हम मॉड्यूल्स बनाते हैं। तो उस टाइम पर हमें ये build.gradle module version वाली काम आएगी।
तो ये तो हो गया हमारा ग्रेडल स्क्रिप्ट्स। यहाँ पर क्या क्या इंफॉर्मेशन स्टोर होती है वो देखते हैं। जैसे कि अगर प्रोजेक्ट लेवल ग्रेडल की जो हमारी बिल्ड.gradle फाइल है उसमें अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर अभी बेसिकली कुछ इंफॉर्मेशन है। जैसे कि यहाँ पर हमें बताया गया है बिल्ड स्क्रिप्ट में रिपोजिटरी कौन सी यूज की गई है। यहाँ पर हमें दो रिपोजिटरी हमने यूज की, एक तो मेवन सेंट्रल और एक गूगल, ठीक है। तो यहाँ पर हम डिफाइन करते हैं कि हमारी रिपोजिटरी कौन सी हम यूज करते हैं। उसके बाद ये जो एरिया है डिपेंडेंसीज, यहाँ पर हम ये बताते हैं कि हम इस एप्लीकेशन को या हम किसी भी एप्लीकेशन के लिए कितनी डिपेंडेंसीज यूज करते हैं। अब डिपेंडेंसी क्या होती है, ये बहुत ही बेसिक चीज है। जब आप किसी जावा एप्लीकेशन को बनाते हैं तो उसमें क्या होता है कि हम सारी जो फंक्शनैलिटी है वो इनबिल्ट नहीं कर सकते। कुछ फंक्शनैलिटीज को हमें थर्ड पार्टी लाइब्रेरीज का यूज करके बनाना होता है। अब जो थर्ड पार्टी लाइब्रेरीज होती हैं वो कहीं से भी हम ले सकते हैं, ये एक जार फाइल के रूप में होती है। देखिए, जब पुराने जमाने में प्रोजेक्ट्स बनाए जाते थे तो जार फाइल हम अपने कॉपी करते थे कहीं से गूगल से और उसको फिर हम मैनुअली अपने प्रोजेक्ट में ऐड करते थे। लेकिन अब जब मेवन का जमाना आ गया है, मेवन में और डिपेंडेंसीज के जो पाथ हैं वो देकर हम अपने डिपेंडेंसी एरिया में डिपेंडेंसी का पाथ दे दो और वो ऑटोमेटिकली मेवन सेंट्रल से उसको फैच करके जार अपने प्रोजेक्ट में ऐड कर देती है। ये सिस्टम है। इस वजह से हम यहाँ पर डिपेंडेंसी का मतलब नाम दे देते हैं। यहाँ पर इसका जो ये है, ये डिपेंडेंसी का I think ये है ग्रुप आईडी और ये है हमारा आर्टिफैक्ट आईडी और ये है वर्जन। इस तरीके से ये डिपेंडेंसी हमने डिफाइन की है। इसके बाद यहाँ पर हमारे पास ये बताया गया कि पूरे प्रोजेक्ट में कौन कौन सी रिपोजिटरीज हमने यूज की है, गूगल, मेवन सेंट्रल और जे सेंट्रल। और उसके बाद हमारे पास ये जो दिखाया गया है कि किस डायरेक्टरी को डिलीट करना पड़ता है अगर हम टास्क क्लीन रन करें तो हमें रूट प्रोजेक्ट की बिल्ड डायरेक्टरी को क्लीन करना है। ये यहाँ पर कमांड दी गई है, delete root project dot build directory. तो इस तरीके से हमारे पास ये प्रोजेक्ट लेवल की बिल्ड स्क्रिप्ट है। अब हम देखते हैं मॉड्यूल लेवल की बिल्ड स्क्रिप्ट। मॉड्यूल लेवल की बिल्ड स्क्रिप्ट में सबसे पहले हमारे पास ये बताया गया कि कौन सी प्लगइन है। अब प्लगइन में हमने ये दिखाया गया आईडी हमारी कौन सी लगी हुई है, com.android.application, ठीक है। उसके बाद हमने देखा यहाँ पर एंड्रॉयड के अंदर हमारे पास हमें बताना पड़ेगा कि कौन सा बिल्ड टूल वर्जन हम यूज कर रहे हैं और कंपाइल SDK version कौन सा यूज कर रहे हैं। तो कंपाइल SDK version हमने 30 यूज किया जो कि लेटेस्ट है, और बिल्ड टूल वर्जन भी हमने ये लेटेस्ट वाला ही यूज किया है। उसके बाद क्या है, डिफॉल्ट कॉन्फ़िग। डिफॉल्ट कॉन्फ़िग मतलब कौन सी जो डिफॉल्ट कॉन्फ़िगरेशन होती है, उसमें एप्लीकेशन आईडी जो होती है, जो हमारी पैकेज की नेम होता है वो होता है यहाँ पर। फिर मिनिमम SDK version, तो मैक्सिमम तो अपना क्या है कि 30 तक जाएगा, लेकिन मिनिमम क्या है 60, टारगेट SDK 30, ठीक है। और version code 1, version name 1.1, 1.0, मतलब वर्जन ये क्या है हमारा, ये सिस्टम, ये जो एप्लीकेशन है उसका कौन सा वर्जन है, पहला वर्जन। उसके बाद हम यहाँ पर और इम्पोर्टेंट चीज देखें तो यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर कंपाइल ऑप्शन में जावा वर्जन कौन सा लिया है, वर्जन 1.8 ले लिया है, ठीक है। अब यहाँ डिपेंडेंसीज में इसी तरीके से डिपेंडेंसीज में हमने इम्प्लीमेंटेशन नाम की कीवर्ड का यूज किया है और उसके बाद डिपेंडेंसीज को डिफाइन किया है। इसमें यहाँ पर ये एरर दे रहा है, इसका मतलब क्या है कि ये जो डिपेंडेंसी है, अगर आप पढ़ेंगे मैसेज तो इसमें क्या लिखा है, latest version legacy support, so we recommend that you migrate to library when using queue and move forward. ये जो है, ये जो हमने वर्जन यूज किया है वो ये कह रहा है कि सबसे लास्ट वर्जन है, तो इससे अच्छा है कि इस लास्ट वर्जन को यूज करने से अच्छा है कि इसे माइग्रेट कर दो, ठीक है। चलो वो तो बात की बात है, जरूरी नहीं है ये काम करना अभी। तो ये हो गया हमारा build.gradle properties के स्क्रिप्ट फाइल के बारे में इंफॉर्मेशन। उसके बाद आती है बिल्ड gradle.properties। तो gradle.properties में हम कुछ, ये एक टेक्स्ट फाइल की तरह होती है जैसे कि नोटपैड फाइल, और इसमें टेक्स्ट फाइल में हम यहाँ पर डिफाइन कर दिया हमारा JVM arguments कि हमारे इनकोडिंग सिस्टम कौन सा होगा और हम कितनी स्पेस हीप मेमोरी लेंगे, ठीक है। उसके बाद setting.gradle में देख लेते हैं। तो setting.gradle में प्रोजेक्ट नेम क्या है, डाइस गेम, और इंक्लूड क्या, इसमें क्या है, ऐप है, ये ऐप के अंदर है, मतलब ऐप हमारा मेजर प्रोडक्ट है, प्रोजेक्ट है, और उसके अंदर ये डाइस गेम मॉडल इंक्लूड है। फिर लोकल प्रॉपर्टीज में हमारे पास सिर्फ अभी ये डिफाइन है कि SDK की डायरेक्टरी का पाथ क्या है, कहाँ हमारी SDK रखी है, ठीक है। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा कि ग्रेडल स्क्रिप्ट्स क्या होती हैं और इसके थ्रू हम कैसे प्रोग्राम को बिल्ड करते हैं। ये मैंने अभी आपको नहीं बताया कैसे बिल्ड करने का मतलब सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, जब हम यहाँ पर रन करेंगे तो ये अपने आप बिल्ड होता है। अगर कोई एरर्स आएगा तो हमें यहाँ टर्मिनल पे एरर शो कर देगा, हमें उसे फिक्स करना होगा। और अगर कोई एरर नहीं आई, इसका मतलब हमारी स्क्रिप्ट्स में स्क्रिप्ट सही तरीके से लिखी हुई है, हमारा प्रोजेक्ट रन कर जाएगा। Basically most of the time error तब आती है जब या तो आप क्लास पाथ गलत देते हो या वर्जन गलत देते हो, या फिर जो भी आप डिपेंडेंसी डिफाइन करते हो वो रिपोजिटरी से मैच नहीं करती या वो फैच नहीं हो पाती। ज़्यादातर एरर्स यही आती हैं, तो आप इस चीज़ को यहाँ चेक कर सकते हो। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आगे के वीडियो को देखने के लिए बने रहिए। Thank you. Hello friends, welcome to learn with Reshu. और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि पैलेट क्या होता है, पैलेट का हम कैसे यूज कर सकते हैं और पैलेट के थ्रू हम कैसे डिफरेंट टाइप के विजेट्स और कंपोनेंट्स को हम हमारे कंपोनेंट ट्री में ऐड कर सकते हैं। अब कंपोनेंट ट्री क्या होती है ये जानने के लिए आप मेरे इस कोर्स के अपर साइड पे वीडियोस होंगे कंपोनेंट ट्री के नाम से, उनको चेक कर लीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि हमें यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा है पैलेट्स का। पैलेट्स एक ऐसी जगह होती है एंड्रॉयड एप्लीकेशन में जहां पर बेसिकली बेसिक कंपोनेंट्स मतलब पहले से ही प्रेजेंट रहते हैं। इन कंपोनेंट्स को हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके अपने सिस्टम में यूज कर सकते हैं, अपने एप्लीकेशन में यूज कर सकते हैं। जैसे कि हमने अगर यहाँ पर देखा टेक्स्ट पे, तो हमारे पास कितने टाइप के टेक्स्ट विजेट्स हैं, text view, plain text, password, email, phone, postal address, और ये हर कई तरीके के टेक्स्ट विजेट्स हैं। इसी तरीके से बटन्स, तो हमारे पास इतने टाइप के बटन्स हैं। विजेट्स में अगर हम लें तो हमारे पास इतने टाइप के अलग अलग टाइप के विजेट्स हैं। और इनमें से लेआउट्स में हमारे पास ये linear layout, horizontal and vertical, frame layout, table layout, table row और स्पेसेस। तो ये आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हमारे पास पैलेट्स में डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट्स प्रेजेंट हैं। अगर फॉर एग्जांपल हमें टेक्स्ट में से या कॉमन में देखें तो कॉमन ये होता है। ठीक है, अब हमें टेक्स्ट व्यू को यहाँ पर लगाना है। हम इस टेक्स्ट व्यू को ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर लिख देते हैं, तो हमारे पास ये जो है टेक्स्ट व्यू यहाँ विजेट आ गया। अब आप देखेंगे कि जैसे ही हमने ये टेक्स्ट व्यू यहाँ डाला, हमारे पास बैक में कोड में इसकी टेक्स्ट व्यू की कोड अपने आप XML file में दिख जाती है, अपने आप प्रेजेंट हो जाती है। इसके लिए हमें कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ती। और जब हम इसको एडजस्ट करके इसका, जैसे यहाँ पर अगर हम इस पे क्लिक करें तो यहाँ इसका नाम दिया है टेक्स्ट। पैलेट में जो भी कंपोनेंट्स हैं उनको अगर हमें एक्टिविटी में ऐड करना है तो हम ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी ऐड कर सकते हैं और हम कोड लिखकर भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन I think drag and drop is the simplest way. First you drag and drop, adjust your place and then you can edit on the basis of your need. मतलब पहले आप क्या करो कि ड्रैग एंड ड्रॉप करके उस कंपोनेंट को एक्टिविटी में रख लो और उसके बाद उसको एडजस्ट कर लो और फिर उसके बाद उसको अपने कोड में यूज कर लो। ये बेस्ट तरीका है, इजीएस्ट वे है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ टेक्स्ट व्यू ऐड कर ली। अब जैसे अगर मुझे ये टेक्स्ट व्यू थोड़ा यहाँ ऊपर चाहिए, ठीक है, और यहाँ मैं लिखूं इसको, इसके टेक्स्ट का नाम मैं यहाँ चेंज कर सकती हूँ, लिखूं welcome to dice game, ठीक है। अगर मैंने ये लिखा और यहाँ फिर वापस, तो देखिए ये टेक्स्ट व्यू आ गई। मैं इसको थोड़ा एडजस्ट कर सकती हूँ और ये हमारी टेक्स्ट व्यू यहाँ आ गई। यहाँ अगर मैं इस एप्लीकेशन को रन करूंगी तो मुझे ये welcome to dice game दिखेगा। पहले मैं इसके कोड पे चलती हूँ तो ये देखिए इसमें यहाँ पर एक एरर दे रही है, ये कह रही है view is not constrained, it only has design time position, so it will jump to 00 at runtime unless you add the constraint। तो इसमें क्या बोल रहा है कि देखो ये चीज अलग अलग टॉपिक है, मैं आपको इस पे आऊंगी, बट अभी ये सिर्फ इतना बोल रहा है कि इसमें ये जो कंस्ट्रेंट लेआउट जो यहाँ पर सेट है ये आपने सेट नहीं किया है, तो इसका जो बाय डिफॉल्ट कंस्ट्रेंट लेआउट है वो 0 0 पे चला जाएगा जब हम रन करेंगे। इसका क्या मतलब है मैं आपको शो करती हूँ। पहले मैं इसे रन करती हूँ, ये थोड़ा टाइम लगता है इसको रन करने में क्योंकि अभी ये बिल्ड हो रहा है। अब ये बिल्ड हो गया और ये देखिए यहाँ पर अगर आप इसको जूम करो, मैं इसको जूम नहीं कर पा रही हूँ, लेकिन अगर आप यहाँ देख पा रहे होंगे तो यहाँ लिखा है welcome to dice game. और डाइस गेम जो ये welcome to dice game है ये मैंने इस पोजीशन पे रखा था, लेकिन ये ऑटोमेटिकली 0 0 पोजीशन पे चला गया। क्यों? क्योंकि मैंने इसका कंस्टेंट लेआउट सेट नहीं किया था। तो अब मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगी कि कंस्टेंट लेआउट कैसे सेट करते हैं। तो इस तरीके से आपको ये समझ में आया होगा कि पैलेट क्या होता है। पैलेट में हम डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट्स प्रेजेंट होते हैं। इन कंपोनेंट्स को हम डायरेक्टली यहाँ से यूज करके अपने एक्टिविटी में ऐड कर सकते हैं और फिर एक्टिविटी में ऐड करने के बाद उनका कोड मेन्यू में जाकर उसकी जो कॉन्फ़िगरेशंस हैं और प्रॉपर्टीज हैं उन्हें चेंज करके अपने प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग उसे यूज कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपलेस्ट वे है और इसे आसानी से किया जा सकता है। ठीक है, I hope you understand what is palette. Now thank you for now and keep watching. Thank you, bye bye.
हेलो दोस्तों, welcome to learn with Reshu. और अब मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम कंस्टेंट लेआउट को सेट करते हैं। अब कंस्टेंट लेआउट सेट करने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन हैं। एक तो हम यहाँ जाकर डायरेक्टली यहाँ पर ये इस तरीके से कंस्टेंट लेआउट के इस यहाँ पर ये ऑटोमेटिकली एक टेक्स्ट व्यू थी, इसको कॉपी करके हम यहाँ लिख सकते हैं। इस के पहले, ठीक है। अब यहाँ पर हमने ये लिख दिया और उसके बाद अब देखिए एरर भी चली गई। अब मैं अगर इसे फिर से रन करूं तो देखते हैं कि ये कहाँ पहुंच गया। तो अब देखिए ये कहाँ पहुंच गया, यहाँ पर। इसका मतलब है कि ये पहले क्योंकि मैंने इसके जैसा एज it is copy कर दिया है इसलिए ये इसके ऊपर ही पहुंच गया, जो पहले डाइस गेम लिखा था उसके ऊपर। अब मैं इसको एडजस्ट करके कहाँ लेके आऊंगी, जहां मुझे, जिस पोजीशन पे मुझे चाहिए। तो मैं क्या करती हूँ, यहाँ पर इसको यहाँ ले जाती हूँ, ठीक है। और अब देखो, ये देखिए जब मैंने उसका चेंज किया पोजीशन तो यहाँ अपने आप ये चेंज हो गया। अब मैं अगर इसको रन करूंगी तो ये मुझे अपनी करेक्ट पोजीशन पे दिखेगा। Welcome to dice game, देखिए यहाँ दिखने लगा। इतना सिंपल वे है। आपने क्या किया, सबसे पहले तो आपने, मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया कैसे हम टेक्स्ट व्यू को ऐड करेंगे, तो मैंने टेक्स्ट व्यू को यहाँ ऐड किया। उसके बाद मैंने उसका नेम चेंज किया यहाँ से, उसके बाद फिर मैंने उसको एज it is छोड़ के रन कर दिया। जब रन किया तो वो 0 0 पोजीशन पे पहुंच गया, क्योंकि हमने उसका कंस्टेंट लेआउट सेट नहीं किया था। जब हमने कंस्टेंट लेआउट सेट किया तो वो अपने पोजीशन पे पहुंच गया। अब कंस्टेंट लेआउट होता क्या है? कंस्टेंट लेआउट वो चीज होती है, देखो कंस्टेंट क्या होता है, कंस्टेंट मतलब इस पूरी एक्टिविटी में उसकी पोजीशन क्या है। तो ये हो गया हमारा कंस्टेंट। इसलिए कंस्टेंट में इसका लेआउट, इस पर्टिकुलर एक्टिव विजेट या फिर कंपोनेंट का लेआउट क्या है, इसकी पोजीशन क्या है, तो ये हमने यहाँ डिफाइन की है कि कंस्टेंट लेआउट की bottom of, horizontal bias, to left of, to right of, to top of और वर्टिकल बायस। मतलब कि क्या, ये जो डिफरेंट तरीके, डिफरेंट इनके जो ऑप्शंस हैं उनमें उसकी क्या क्या पोजीशन है वो बस डिफाइन करना रहता है। अब इसमें जो टेक्स्ट व्यू में ये तो इसकी पेरेंट और मिडिल पोजीशन पे थी तो इसमें उसने कुछ डिफाइन नहीं किया, लेकिन यहाँ पर जैसे ही हमने उसको एडजस्ट किया उसने अपनी पोजीशन डिफाइन कर ली। ठीक है, तो इस तरीके से कंस्टेंट लेआउट को डिफाइन करना बहुत जरूरी होता है। अगर आपने नहीं डिफाइन किया या अगर आपने एडजस्ट नहीं किया तो वो अपनी फिर 0 0 पोजीशन पे चला जाता है। कई लोग ये प्रॉब्लम शेयर करते हैं कि हमने अपने विजेट या हमने अपने कंपोनेंट को एक्टिविटी में ऐड किया लेकिन ये बार बार 0 पोजीशन पे मूव हो रहा है, ऐसा क्यों? तो ऐसा इसीलिए होता है कि उसका कंस्टेंट लेआउट सेट नहीं होता है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आपको कंस्टेंट लेआउट को कैसे एडजस्ट करना है और क्या होता है इसके बारे में पता चला होगा। चलिए इस वीडियो में बस इतना ही और आगे की वीडियो को देखते हैं। Bye bye. Hello friends, welcome to the learn with Reshu. आज मैं आपको बताऊंगी कि एट्रीब्यूट्स, किसी भी पर्टिकुलर कंपोनेंट के एट्रीब्यूट्स को कैसे एडिट करते हैं और कैसे उनको एडजस्ट करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अपने पिछले वीडियो में ये टेक्स्ट व्यू को ऐड किया। इस टेक्स्ट व्यू के बहुत सारे एट्रीब्यूट्स हो सकते हैं, ठीक है। अब उन एट्रीब्यूट्स को कैसे हम सेट करते हैं और कैसे हम उन्हें एडिट कर सकते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए, ये होता है सेक्शन, एट्रीब्यूट सेक्शन, ठीक है। यहाँ पर जब भी हम किसी भी कंपोनेंट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर एट्रीब्यूट्स उसके जो बाय डिफॉल्ट एट्रीब्यूट सेटेड हैं वो यहाँ आ जाते हैं। उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है आईडी। आईडी के थ्रू ही हम उस कंपोनेंट को अपने कोड में प्लेस कर सकते हैं। तो आईडी हमेशा से ही उस किसी भी एट्रीब्यूट या कंपोनेंट की आईडी हमेशा से पर्टिकुलरली उसके नाम के हिसाब से रखनी चाहिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर ये जो है ये हेडिंग है, तो हम इसे नाम दे देंगे हेडिंग टेक्स्ट व्यू, ठीक है। ये हेडिंग टेक्स्ट व्यू इसका नाम दे दिया हमने। अब इसके बाद इसका ये लेआउट है, तो हम यहाँ पर इसका चाहे तो लेआउट चेंज कर सकते हैं 0, तो इसमें ये बोल रहा है, ओके, ये बोल रहा था कि इसका जो आईडी है वो आपने चेंज किया है, उसे रिफैक्टर करें या नहीं, तो हमने ये रिफैक्टर कर दिया, मतलब सेव कर दिया उसकी आईडी। अब अगर हम इसका जो लेआउट विड्थ है वो अगर हम 0 कर देते हैं, देखिए इसकी जो लेआउट विड्थ है वो ये इतनी बड़ी हो गई, मतलब कि लंबी हो गई पूरे। ये मैंने क्या 0 किया, 0 dp, मतलब कहाँ से इसकी जो चौड़ाई है वो 0 से शुरू हो जाए। लेकिन अगर मैं इसे ऐसे करूं रैप पेरेंट, ये होगा जितना इसका जो नंबर, जितनी इसकी लेंथ है ये उतने में ही इसकी चौड़ाई, उसकी लेआउट विड्थ हो जाएगी, ठीक है। इसी तरीके से हाइट, अगर मैं इसको 0 dp कर दूं, हाइट में ये पूरा चला गया, और अगर मैं इसकी हाइट को रैप कंटेंट कर दूं तो ये कंटेंट से इसकी हाइट रैप हो गई, ठीक है। इसी तरीके से तो फॉर एग्जाम्पल अब जैसे कि हम इसको यहाँ पर क्या लिखा है, लेआउट कांस्टेंट हॉरिजॉन्टल बायस, और ये है अपनी कांस्टेंट लेआउट्स जो कि अभी हमने पिछले वीडियो में सेट किए थे, ठीक है। ये तो एज it is ही छोड़ देते हैं हम। उसके बाद हम देखेंगे एट्रीब्यूट, कॉमन एट्रीब्यूट्स के बारे में। कॉमन एट्रीब्यूट्स में होता है एक तो टेक्स्ट। टेक्स्ट का मतलब जो भी आपने उस टेक्स्ट व्यू को नाम दिया है, जो भी उसमें चेंजेस किए, जो भी उसमें आपने टेक्स्ट रखा है, तो वो इंफॉर्मेशन। यहाँ पर इस टेक्स्ट व्यू का नाम है welcome to dice game, तो इसलिए ये टेक्स्ट व्यू टेक्स्ट यहाँ शो कर रहा है। इसी तरीके से आप इस चाहे तो इस टेक्स्ट को चेंज भी कर सकते हैं। तो इसकी फॉन्ट फैमिली किस तरीके का ये दिखना चाहिए, अगर मैं फॉर एग्जांपल मीडियम रखती हूँ तो ये थोड़ा अलग टाइप का दिखेगा। उसके बाद मैं इसको थोड़ा कर्सिव कर देती हूँ तो ये थोड़ा कर्सिव में दिखने लगेगा ऐसे, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसकी कर्सिव कैजुअल में कर दूँ तो कैजुअल दिखने लगेगा। तो इस तरीके से आप इसकी फॉन्ट फैमिली चेंज कर सकते हैं। उसी तरीके से आप इसके टेक्स्ट के साइज को चेंज कर सकते हैं। तो जैसे यहाँ पर 14 SP है, मैं यहाँ पर 24 SP कर दूँ तो देखो कितना बड़ा दिखने लगा ये, ठीक है। इसी तरीके से हम टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट का स्टाइल हम बोल्ड कर सकते हैं और फिर हम इटैलिक में कर सकते हैं, ठीक है। अगर हमने ऐसा किया तो ये इस तरीके से कैपिटल में आ जाएगा पूरा। फिर इसके बाद हमें यहाँ पर काफ़ी सारे फंक्शनैलिटीज होते हैं, काफ़ी सारे एट्रीब्यूट्स होते हैं जो हम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं और जिसके थ्रू हमारा कंपोनेंट एडजस्टेबल हो, सुंदर हो दिखने में बना सकते हैं। अब अगर हम इसे कोड में जाएं तो इसमें देखिए जो जो मैंने चेंजेस किए हैं वो यहाँ पर ऐड हो गए। जैसे कि मैंने स्टाइल चेंज किया बोल्ड इटैलिक, मैंने टेक्स्ट साइज 24 SP change किया, टेक्स्ट ऑल कैप्स तो मैंने ऑल कैप्स शुरू किया तो मतलब सारे कैपिटल लेटर में तो ट्रू हो गया, और फैमिली कैजुअल रखी है। तो जो जो मैंने यहाँ पर एडिट किया है इसके एट्रीब्यूट्स वो बैकएंड में हमारा XML file में ऐड होता जाता है। तो ये था एट्रीब्यूट्स। इस तरीके से आप, अब मैं इसको एक बार रन करके और दिखा देती हूँ ये कैसा दिखता है रन होने के बाद। ये थोड़ा सा टाइम लेता है। देखिए अब आपको दिख रहा होगा welcome to dice game capital letter में और थोड़ा बोल्ड एंड इटैलिक फॉर्मेट में। तो आशा करती हूँ कि आपको ये समझ में आया होगा कि हम कैसे किसी भी कंपोनेंट के एट्रीब्यूट्स को चेंज कर सकते हैं। और चलिए आगे चलते हैं और नेक्स्ट टॉपिक के बारे में समझते हैं, ठीक है। So stay tuned, thank you very much, bye bye.
मैं आशा करती हूँ कि अब तक मैंने जो आपको सिखाया एंड्रॉयड प्रोजेक्ट से रिलेटेड आपको पसंद आया होगा और मैं इस पार्ट को यहीं एंड करती हूँ। ये पार्ट 1 की तरह रहेगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि आपको इसका पार्ट 2 चाहिए, जिसमें मैं डाइस गेम ऐप को बनाकर आपको दिखाऊंगी। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो please comment in the comment box. ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। और आपने मेरा वीडियो my new website ज़रूर देखा होगा। मैं आशा करती हूँ उस वीडियो में मैंने अपने नई वेबसाइट के बारे में बताया, जहाँ पर मैं आने वाले समय में नए वीडियो कोर्सेस डालूंगी, जिससे आप और अच्छे से प्रोग्रामिंग सीख सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आप नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप पहले से सब्सक्राइब किए हुए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल वीडियोस को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और कमेंट कर सकते हैं। Thank you for watching. Have a nice evening. Bye bye.